सफल व्यक्ति और असफल व्यक्ति। हमको सफल व्यक्ति की कहानी को इतना बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जाता है कि उसके उन पक्षों को तो नज़रअंदाज ही कर दिया जाता है जो पक्ष हर मनुष्य में समान होते हैं, हर मनुष्य में जन्मजात होते हैं, हर मनुष्य अपने स्रोत के साथ उन पक्षों को लेकर आता है। ऐसा महसूस कराया जाता है कि जो सफल हो गया वो तो इस दुनिया का है ही नहीं, उसका जो स्ट्रगल है, उसकी जो तरीका है काम करने का, वो बिल्कुल अलग है। ऐसा दोस्तों कुछ नहीं होता भाई। सामान्यतः सब पुरुष, सब आ, सफल व्यक्ति, असफल व्यक्ति, स्त्री पुरुष एक जैसे जीते हैं, खाते वही हैं, पीते वही हैं, वही ऐसे ही सोते हैं, ऐसे ही रहते हैं, नहाते ऐसे ही हैं। तो खास अंतर क्या होता है यार? ऐसा कुछ खास होता नहीं है। कोई खास अंतर आप अगर दिखाना चाहो तो सफल और असफल व्यक्ति में बहुत ही माइनर अंतर होता है। कोई जैसे जितना लोग बढ़ा चढ़ा कर कहते हैं उतना खास अंतर होता नहीं है। आप विचार करके देखो, अगर आपके साथ का कोई व्यक्ति सफल हुआ है, आप सफलता के पहली बात तो पैरामीटर अलग अलग होते हैं। किसी के लिए सफलता कोई मायने रखती है, किसी के लिए सफलता कुछ मायने रखती है। तो दूसरा है, आप हमेशा कभी भी किसी भी सफल व्यक्ति से मिलिए, क्या है ना, हम उन्हें कैमरे पर देखते हैं। कैमरे पर जब व्यक्ति आता है तो उसकी जो पीछे की लाइफ है वो किसी को दिखाई नहीं देती। कैमरे पर जब व्यक्ति बोलता है तो वही बोलता है जो सेलेक्टिव है, यथार्थ को कहाँ बोलता है, वास्तविकता को कहाँ किसी को बताता है। और बताना सही भी नहीं है, ये तो आ, पर्सनल व्यक्ति ही जानता है या उसके सगे संबंधी जानते हैं, लेकिन सही भी है क्योंकि आपसे लोग प्रेरणा ले रहे हैं और अपनी कमियों को कुंठा के साथ ले रहे हैं कि हमारे अंदर ये कमियां हैं, सफल व्यक्तियों के अंदर ये गलतियां नहीं होती, ये अवगुण नहीं होते। तो जो सफल व्यक्ति हैं उन सबको अपने अवगुण भी बताने चाहिए। असफल व्यक्तियों की किताबें भी लिखी जानी चाहिए कि असफल लोग भी हैं, आप असफल होते हो उस समय कैसा फील करते हो, क्या होता है, ये सब भी सामने आना चाहिए। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसमें अवगुण न हो, लेकिन सफल व्यक्ति की कहानी को मोटिवेशन स्पीकरों के द्वारा ऐसे प्रस्तुत किया जाता है कि लगता ही नहीं कि ये इस दुनिया के हैं, और अधिकांशतः लोग फिर इसी द्वंद्व में अपना जीवन बिता देते हैं। असफल और सफल व्यक्ति दोनों में महत्वाकांक्षा की कोई कमी नहीं होती, दोनों की महत्वाकांक्षा सेम होती है। अरे असफल व्यक्ति की महत्वाकांक्षा सफल व्यक्ति से ज्यादा देखी जाती है।
पागल खानों में जाके देखिए, जितने पागल हैं उनमें से बहुत अधिक पागल इसलिए पागल हो गए क्योंकि उनकी महत्वाकांक्षा उन पर बहुत ज़्यादा हावी हो गई थी। तो बात सिर्फ महत्वाकांक्षा की नहीं है, बात सिर्फ गुणों की नहीं है, बात सिर्फ कमियों की नहीं है। क्वालिटी ऑफ लाइफ भी बहुत मायने नहीं रखती। सफल व्यक्ति और असफल व्यक्ति की क्वालिटी ऑफ लाइफ में कोई खास ज़्यादा अंतर नहीं है। एकाध कुछ एक उदाहरण को छोड़कर कि कोई, देखो मोटिवेशन की दौड़ हमेशा मध्यम वर्ग में होती है, निम्न वर्ग में ज़्यादा निम्न वर्ग का व्यक्ति भी मोटिवेशन के प्रभाव में नहीं आता, और बहुत उच्च वर्ग का व्यक्ति जो बहुत पैसे वाले हैं, बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ये भी मोटिवेशन के किसी प्रभाव में नहीं जीते हैं। तो मोटिवेशन है मध्य वर्ग के लिए, और मध्य वर्ग की हर व्यक्ति की लगभग नब्बे पचानवे प्रतिशत व्यक्तियों की लाइफ एक जैसी होती है, कोई खास अंतर किसी में नहीं होता। आप सब इस चीज को प्रैक्टिकल देखते हो। तो सफलता और असफलता के जो पीछे का कुछ मुख्य कारण है वो क्या हो सकता है, इस पर हमें विचार करते रहना चाहिए। इसको हमें इस बात से हम नहीं समझ पाएंगे कि हमने सफल व्यक्तियों की कहानियों को पढ़ लिया। भाई आप सामान्य बुद्धि से विचार करके देखिए, हमको सफल व्यक्तियों का सिर्फ वो पक्ष बताया जाता है जो बहुत बढ़िया है, बहुत ज़्यादा सेलेक्टिव है। पांच घंटे सोना, ये खाना, वो खाना, टीवी न देखना, मोबाइल न चलाना, फेसबुक को त्याग देना, ये किताबें पढ़ना और रनिंग करना, एक्सरसाइज को नित्य करना, योग करना, ऐसी सब चीज़ों चीज़ों से हमें भ्रमित किया जाता है। सामान्यतः कोई भी व्यक्ति, चाहे वो असफल हो चाहे सफल हो, नित्य इन सब चीज़ों को नहीं करता है। ये सत्य है और सफल व्यक्तियों से मिलकर ही ये हमने जाना है कि सामान्यतः कौन करता है। लेकिन हमसे ज़्यादा सफल है तो हम मान लेते हैं कि यही किया होगा। कभी-कभी तो देखा जाता है असफल व्यक्ति सफल व्यक्ति से बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, कई क्षेत्रों में ऐसा देखा जाता है। देखो, असफलता असफलता और सफलता के बीच कुछ गुण होते हैं, कुछ डिमांड होती है। गोल की कुछ मांग होती है। इस मांग को जो व्यक्ति पूरा करता है, और यहां गुण से मतलब चरित्र से नहीं है। चरित्र से मतलब नहीं है, यहां मतलब है कि जो आईएएस बनना चाह रहा है, जो पीसीएस बनना चाह रहा है, जो डॉक्टर बनना चाह रहा है, जो एथलेटिक्स बनना चाह रहा है, उस क्षेत्र में जो उस एथलेटिक्स या आईएएस बनने के लिए जो नियम है, जो पैरामीटर है, जो बच्चे को जो कार्य करना है, उसको करने में कौन कितना सफल है, कौन कितना सफल है और कौन कितना असफल, यहीं से निकलता है सफलता और असफलता का राज, रहस्य। देखिए, चेयर पर 16 घंटे बैठना मेहनत नहीं है। चेयर पर 16 घंटे बैठना नॉट सक्सेस. 8 घंटे वाले भी सक्सेसफुल हुए हैं। जहां 8 घंटे वाले सक्सेस हुए, 16 घंटे वाले नहीं हुए, इसका मतलब सिर्फ बैठना सक्सेस का मार्ग नहीं है। सिर्फ किताबों को पढ़ने से सक्सेस नहीं मिलेगी। किस तरीके से किताब पढ़नी है, किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, किस तरीके से डॉक्टरी लाइन की चीज़ों को पढ़ना, किस तरीके से एथलेटिक्स में बहुत से डिपार्टमेंट होते हैं, रनिंग होता है, कबड्डी होता है, भाला फेंक होता है, तीरंदाजी होता है, इन सब की अलग-अलग नीड्स होती हैं, समझ रहे हो ना? तो उस नीड के अकॉर्डिंग जो जितना अपने गुणों को डेवलप कर पाता है, अवगुणों को छुपा पाता है, कम कर पाता है। छुपाने का मतलब है उन्हें हावी नहीं होने देता अपने ऊपर, और जो गुणों को, गुणों का मतलब जो नीड है, उस नीड पर ज्यादा काम कर पाता है, वो सफल हो जाता है। अब इसको हमें बारीकी से समझना और गहराई से ऑब्जर्व करना होगा कि हम जो कर रहे हैं, जो हम पाना चाहते हैं, उसकी डिमांड क्या है, गोल की डिमांड क्या है, गोल की डिमांड क्या है, उस पर काम करो। सक्सेस श्योर है, कोई नहीं रोक सकता और न किसी को कोई रोक पाया है। सक्सेस तब नहीं मिलती जब चाह तो रहे हैं दौड़ना और लगते हैं उड़ने। सक्सेस तब नहीं मिलती जब सक्सेस मिलेगी पढ़ने से और लगा रहे हैं जिम, सक्सेस कैसे मिलेगी? तो बैलेंस बनाना अपने गोल को और खुद को लेकर, यह सक्सेस का बहुत बड़ा की है।